G T A five mobile lovers के लिए एक गुड न्यूज है। जी हाँ दोस्तों, अगर आपको वो गुड न्यूज सुननी है तो इस वीडियो को दोस्तों एक लाइक कर दीजिए और इस वीडियो को दोस्तों पूरा देखना ताकि आप एक अच्छे तरीके से आप जान सको कि क्या है गुड न्यूज, ठीक है। और अगर आप नए हो हमारे चैनल पर तो सब्सक्राइब कर देना, ठीक है। चलिए दोस्तों, अब मैं आपको बताता हूँ G T A five mobile के बारे में। तो गाइज अभी एक गुड न्यूज निकल कर आ रही है। तो जैसा कि दोस्तों G T A five mobile को खेलना तो पहले पॉसिबल था, ठीक है। जब मैं आया था यूट्यूब पर तो गाइस सबसे पहले मैं ही क्लाउड गेमिंग दोस्तों मैं लेकर आया था, ठीक है। और गाइस क्लाउड गेमिंग के जरिए हम G T A five game और पी सी वाले गेम खेल सकते हैं अपने मोबाइल फोन के अंदर, लेकिन उसके लिए हमको सब्सक्रिप्शन लेनी पड़ती है। तो गाइस अभी मैं आपको बता रहा हूँ क्या खुशखबरी है, ठीक है। अब आपको सब्सक्रिप्शन लेने की कोई नीड नहीं है, क्योंकि अभी रॉकस्टार गेम्स की तरफ से अभी काम स्टार्ट होने वाला है। जितनी दोस्तों मेरे सोर्सेस है मैं आपको अपने सोर्सेस के हिसाब से बता रहा हूँ। तो गाइस जैसे कि मैंने अपनी पहले वीडियो के अंदर भी एक बात करी थी आप सभी से, पहले जी टी ए सिक्स होगा लॉन्च, ठीक है। तो गाइस नेक्स्ट ईयर आने के बाद फिर अब जो मेन मोटो रहेगा वो रहेगा जी टी ए फाइव का, ठीक है। क्योंकि जी टी ए सिक्स आने के बाद जी टी ए फाइव का क्रेज थोड़ा सा कम हो जाएगा। तो जी टी ए फाइव के क्रेज को बढ़ाने के लिए अब रॉकस्टार क्या कदम उठा सकता है, वो दोस्तों बस एक ही कदम उठा सकता है, वो है G T A five mobile. जी हाँ दोस्तों, G T A five mobile को प्ले स्टोर में लॉन्च कर देगा, ऐप स्टोर में लॉन्च कर देगा, ताकि जिन बच्चों के पास पी सी नहीं है वो अपने फोन के अंदर जी टी ए फाइव खेल सकें। जी हाँ, तो गाइस इसका एक साधारण आपको एक उदाहरण दे रहा हूं मैं, जैसे कि G T A San Andreas, G T A Vice City पहले पी सी के अंदर थे, और भी जो जी टी ए के जो गेम्स हैं, ठीक है। बट उस टाइम हमको ये लगता था कि हाँ ये गेम मोबाइल में नहीं आ सकते, बट अब दोस्तों आप क्या देख रहे हो, G T A San Andreas mobile में खेल लेते हैं, वाइस सिटी भी दोस्तों मोबाइल में है, सब कुछ दोस्तों प्ले स्टोर में दे रखा है। तो गाइस एवरीथिंग is possible, ऐसी कोई भी चीज नहीं है जो इम्पॉसिबल है। तो गाइस जी टी ए फाइव का भी मोबाइल में आना पॉसिबल है, ठीक है। I know दोस्तों जी टी ए फाइव जो आएगा उसको आने में थोड़ा सा टाइम तो लगेगा, और टाइम लगने के बाद थोड़ा सा ग्राफिक्स पर भी थोड़ा सा काम हमको देखने को मिलेगा, थोड़ा सा कम ग्राफिक्स लो टाइप के हमको देखने को मिलेंगे। जैसे कि दोस्तों जी टी ए सैन एंड्रियास के जो ग्राफिक्स है उसी टाइप के हमको ग्राफिक्स हमको जी टी ए फाइव में भी हमको देखने को मिलेंगे जो मोबाइल में लॉन्च होगा, ठीक है। या फिर G T A Vice City के भी हमको देखने को मिल सकते हैं। तो गाइस यही थी जो बिगेस्ट गुड न्यूज थी आप सभी के लिए कि आने वाले टाइम में अब आप अपने फोन के अंदर जी टी ए फाइव का मजा ले सकते हो। तो गाइस ऐसे और भी लेटेस्ट न्यूज और फैक्ट्स के लिए जी टी ए फाइव के ओनली, ठीक है। तो गाइस मैं आपको जी टी ए फाइव से रिलेटेड ही मैं आपको खबर देता हूँ, न्यूज देता हूँ, फैक्ट देता हूँ। तो गाइस लाइक और सब्सक्राइब कर दो अगर आप नए हो तो। गाइस तो मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।